गुड़ बॉर्ण गैबरीबन तो आज से हम एक नया चप्टर स्टार्ट करेंगे चप्टर नमबर टू फर्स चप्टर में हमने जोबू प्राचीन भारतिय इतियास का महत्तो देखा इंपोर्टेंस देखी एंसेंट इंडिया हिस्ट्री की तो हमने जोबू एक्साइज भी कंप्लेट कर लिये हैं तो आज से हम स्टार्ट करेंगे चप्टर नमबर टू प्राचीन भारतिय इतियास के अधुनिक लेखक चीक है तो इसमें हम देखेंगे कि उनका जोबू एक अलगी द्रिश्टी कोण उन्होंने अपनाया उन्होंने भारतिय सास को किस वलताओं को जोबू बहुती कम करके बताया और बिदेशी जोब भी सास कते उनकी सवलताओं को बड़ा चड़ा कर जोबू उन्होंने बताया तो इस पर हम डिस्कस करेंगे तो देखे सब्सक्राइब के उत्रार्द में अंग्रेज भारत के नेक राज्यों को अपने प्रभावा धिन ले आए। पस्चिम के विशेष्टा इंग्लेंड के अनेक विद्वानों ने भारतिय सब्यता और संस्किती से सबंधित अनेक गरंत लिए। चिड़ा कर बताना था। बास्तों में भारत में हीन भावना भरना चाते थे। भारतिय लेखों ने इसे एक चुनोती समझा। उन्होंने प्राचिन कालेन भारतिय के बास्तविक गौरव को लोगों के समुख प्रस्तूत करने के लिए अपने बहमुले गरंत लिए। इन गरंतों में भारतिय सब बतायवन संस्कृती के बिभिन पक्सों पर भरपूर प्रकास डाला गया। इन लेखों के द्वारा किये गये यतन। प्राचिन कालेन भारतिय इतियास के पुनर निर्मान में बहुत सहायक प्रमानित हुए। आगे लिखाया उपनी बेस बादियों के बिचार और योगदान। तो इसमें हम देखेंगे कि जो अंग्रेज यहां पर सासन कर रहे थे उनका जो वो क्या व्यू रहा कैसे विचार रहे उनके और कैसा क्या क्या उनकी कॉंटिविशन रहा। तो यहां पर लिखाया जैसे कि 1757 इस भी की प्लासी की तो प्लासी की लडाई जो वो 1757 में हुई जाता है कि बक्सर के लड़ाई का बूई थी 1764 में प्लासी के लड़ाई 1757 में ठीक है तो 1765 इसमें बिटिस इस्ट इंडिया कंपनी के साथ की गई इलावाद की संधी तो इलावाद की संधी का बूई थी 1765 में हुई थी उसे बंगाल बिहार और उडिशा का स्थासन जोबो वो अन्जाम थे अता उन्होंने 1776 1764 में हिंदो के कानून से सबसे प्राचिन एवं प्रमानिक गरंत ठीक है तो यहां से कोशिन बहुत इंपोर्टन बन जाता है कि सबसे प्राचिन और प्रमानिक जो गरंत है मनुसम्रिती उसका जबो अंग्रेजी में अनुवाद उन्हो उसका नाम अकोड ऑफ जेन्टू लाज रख रहे है तो अंग्रेजों ने जो क्या किया जो भारत हिंदू के कानून से सबसे जो गरंत ठाप्रमानिक और प्राचिन मनुसम्रिती उनका जबो अंग्रेजी में अनुवाद करवाया उसका नाम जबो क्या रख दिया उन्होंन पस्यम के अनेक बिद्वानों में बाते सब बता और संस्कृति को जानने के लिए रुची उत्पन होगी तेक है इस उदेसे से 1784 इस्वी में कलकता कोलकाता में एसियाटिक सुसाइटी ऑफ बंगाल 1804 इस्वी में जो उस्ताबदी के उत्राद में पस्यम से अनेक पस्यम से इस बंदित अपने गरंध लिए इन में से कुछ बिख्यात बिद्वानों और उनके द्वरा किये यतनों का बिबरन नहीं में लिखते है तो उससे पहले आता है बिलियम जॉन्स तो बिलियम जॉन्स के बारे में देखेंगे कि उसका जोगों क्या योगदान रहा अब लिखा है 1746 से 94 तक जोगों रहा होगा 1746 में उसका जनम और मित्यु जोगों 94 ऐसे यहां पे लिखा है बिलियम जॉन्स इंगलेंड का एक महान भी दुआन था वहां 1783 में कलकता जो आजकल जोगों कलकाता है कि सर्बोच नेले का नियाधिस बनकर भारता है था तो कर आया था 1784 इस भी में उसने एसियाटिक सोसाइटी ओफ बंगाल की स्थापना की को यहां से भी कोशिन बनता है कि एसियाटिक सोसाइटी ओफ बंगाल की स्थापना जोगों किस ने की थी बिलियम जॉन्स ने की थी जोगी एक नया देश थे कहां के सर्वोच नेले खुल कता के ठीक है इसका प्रतम प्रदान भी बना था इस सोसाइटी के उद्यस्य प्राचिन काली ने भारत की इतियास उसकी भासाओं साहिते कानून बिग्यान दर्शन और कला की कोज को प्रोचाहित करना था इसके अनेक परिणाम स्वरोप बहुत से यूरोपिय विद्वान इस काम में जूट गए उन्होंने भारत के अनेक बिख्यात ग्रंथों जैसे बेद, उपनी सद, धर्म सास्तर और गीत, गोबिंद, इत्यादी का अंग्रेजी में अनुबाद करूआ है तो आपको यहां से भी कोशिन बनता है, तो उसने जो बेद थे, जो ग्रंथ थे उसका जो अंग्रेजी में अनुबाद करूआ है, तो कौन-कौन से थे, उपनी सद, धर्म सास्तर ता गीत, गोबिंद का अंग्रेजी में अनुबाद करूआ है तो आपको यह भी आसकता है कि कौन सा नाटक था, जिसका उसने जो बिलियम जोन्स ने, जो केक नहीं अदिश थे, उसने जो क्या किया था, अंग्रेजी में अनुबाद इसका भी करवा दिया थे, नाटक का, क्या नाम था इसका, अभी ज्यान संकुन्तलम, ओके, नेक्स द जिसने 1895 में भागवत कीता का अंग्रेजी में अनुबाद ख्रवा है, तो यहां से पका गुशिर मनता है, क्योंकि भागवत कीता जो वो एक बहुती इंपवर्टेजी में अनुबादे की सिने गरवाए था, तो चाल्स बीलिकिनस ने गरवाए थ तो, तो चार् Virgil के सिने अनुबाद करवा है. यहां पर देखे अभिख्ञान सकुंतलम का अंगरी जी में अनुबाद जोब वो किसें भी करवाया था. बृलियम जोंस ने. तो यहां पर भी लिखाए कि गीत-कोबिंच और काली दास के तीक है? तो कालिदास के जोगो अभी घ्यान सकुन्त लम नामक पुस्तव का अंग्रेजी में उसने अनुबाद गराया, उसने सस्कित के अनेक सीरलेकों के सबंद में भी मतबन परकास डाला नेक्स देखिए जैम्स प्रिंसेप 1799 से 1840 इसवी तक रहा होगा, जैम्स प्रिंसेप इंग्लेंड के महान विद्वानों में से एक था, वह 1832 इसवी से लेकर 1838 इसवी तक, एसियाटिक सोसाइटी ओफ बंगाल का सचीव रहा, ठीक है, देखिए बंगाल जो एसियाटिक सोस अपना किस ने की थी, बिलियम जॉन्स ने की थी, ठीक है, उसके बाद जो वो उसका क्या बन गया था, प्रतम प्रिंसेप आया, वो जो वो इस सोसाइटिक आफ बंगाल का सचीव रहा, ठीक है, वह अनेक बरसों तक कलकता, कुलकता जो आजकल है, ठीक है, बारण असी की, चकसालों का प्रदान भी रहा, इस समय, इस समय के दोरान उसने भारतिय सिक्कों के संबंध में महत्तपोन खोजे की, ठीक है, तो आगे भी है थोड़ा सा, चलिए, आगे मैं ऐसे बदा देता हूं कि इसने जो वो क्या, इसका महत्तपोन योगडा रहा, देखे, याँपे लिखा है, बारतिय सिक्कों के संबंध में महत्तपोन खोजी की, तो लिपी को जो भी लिपी लिखी ही थी, उनको पढ़ने में उसने जो वो सफलता प्राप्त की थी, और सबसे इंपोर्टेंट बात इसकी क्या थी, कि उसने जो वो असो के जो सिलल लेख थे, उसको पढ़ ठीक है, तो आज के लिए इतना काफी है, टेंक यू, एंड, हैव नाइस देए